हेलो भाइयों एवं बहनों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, आलू और सोया मेथी की सब्जी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने 250 ग्राम सोया और मेथी लिया है और मैंने 250 ग्राम आलू ली है। इसमें चार आलू मिली हैं। दोस्तों, सोया ज़्यादा लेंगे, मेथी कम लेंगे, क्योंकि मेथी अगर डालेंगे तो ये थोड़ा सा कड़वी होती है, इसलिए मेथी कम सोया ज़्यादा लेंगे। इसको बनाने के लिए हमने चार हरी मिर्च ली हैं, एक प्याज लिया है, चार लाल मिर्च ली हैं और दस बारह कलियां लहसुन की ली हैं। दोस्तों, सोया मेथी को हम इस मशीन में काटेंगे। ये देखिए, अच्छा सा साफ धुल लिया था मैंने सोया मेथी और ये मेरे पास कटर है, इसमें डाल के इस तरीके से इसको घुमा देते हैं और बहुत अच्छा, बहुत बारीक कट जाता है सोया मेथी। ये देखिए, बहुत बारीक कटा हुआ है। ये मशीन मार्केट में मिल जाती है, आप चाहें तो इसको ले लें। तो इससे बारीक पालक आपको काटना हो, सोया मेथी काटना हो, कोई भी हरी सब्जी इस तरीके से पत्ते वाली काटनी हो तो बहुत अच्छी कटती है, बहुत अच्छा ये कटर है, बहुत बढ़िया कट जाती है और हाथ कटने का इसमें डर नहीं रहता, बहुत आसानी से कट जाती है। देखिए, हमने सोया ज़्यादा लिया है, मेथी कम ली है, तो इसका टेस्ट जो है आलू के साथ बहुत ही ज़बरदस्त आएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। इसको आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ और मक्के बाजरे की रोटी के साथ आप खाइए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, इसमें इस मशीन में इस तरीके से भर के थोड़ा सा आसानी से धीरे से घुमाएंगे। स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक राउंड में थोड़ा सा हार्ड पड़ता है, जब एक दो बार वो घूम जाती है ब्लेड अंदर से तो ये आसानी से कट जाता है और बहुत ही बारीक कटता है। ये देखिए कितना बारीक कटता है। इसको इस तरीके से थोड़ा ठीक कर लेंगे, एक बार और घुमा देंगे, बहुत ही बढ़िया कट जाएगा ये सोया मेथी से। दोस्तों, हम पालक, सोया मेथी, पोए या इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो हम इसी में काटते हैं, बहुत बढ़िया कटती हैं। इसको मैं बाजार से लेकर के आया था, तब से ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत बढ़िया मशीन है। ये देखिए, बहुत अच्छा कटा हुआ है, सोया मेथी फर्स्ट क्लास कटा है। अब हमने जो चार आलू ली थी वो हमने चाकू से छील के उनको, नई आलू हैं और उनको छील करके हमने काट लिया है, काट के रख लिया है और साफ धुल के ये देखिए रखा है इसके साथ में। बहुत अच्छी दोस्तों ये सब्जी बनेगी। नया आलू है, नया आलू इस समय मार्केट में आने लगा है और सोया मेथी भी बहुत अच्छा आने लगा है मार्केट में। ये देखिए, धुल के साफ करके रख लिया है। दोस्तों, अब गैस ऑन कर ली है, कढ़ाई इस पे चढ़ा देंगे।
जब तक ये दोस्तों कढ़ाई मेरी गर्म हो रही है तब तक हमने जो लहसुन, प्याज और मिर्च लिए थे वो काट लेंगे। देखिए दोस्तों, हम एक कैंची रखते हैं, उस कैंची से हम मिर्चें काटते हैं ताकि मिर्चा हाथ में न लगे और कड़वाहट आंख वाँख में न कहीं हाथ लग जाता है तो दिक्कत है। ऐसे कैंची लीजिए और उसे मिर्चा काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। प्याज आप चाकू से काट लीजिए। ये देखिए, ये प्याज भी मैंने अच्छा सा चॉप कर लिया है, मोटा मोटा रफ रफली चॉप किया है। कढ़ाई गर्म हो गई थी दोस्तों, इसमें हमने तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने देंगे। अब इसमें सबसे पहले प्याज डालेंगे, ये देखिए। उसके बाद इसमें हम जो है थोड़ा सा चला देंगे प्याज को। फिर इसमें कटा हुआ ये लहसुन डाल देंगे। लहसुन दोस्तों हम काटते नहीं हैं, कोशिश करते हैं कि हम सिल पे इसको कूच लें या इमाम दस्ता छोटा रखे हैं उसमें इसको कूच लें। लहसुन को जो है हम काटते नहीं, बहुत कम काटते हैं, इसको कूचते हैं हम, क्योंकि ये देसी स्टाइल में बना रहे हैं। गांव की परंपरा यही है, लहसुन को जो है काटा नहीं जाता है, उसको कूचते हैं, चाहे सिल पे कूचें या इमाम दस्ते में कूचें। इसमें अब दोस्तों ये हरी मिर्च डाल देंगे और इसको पकाएंगे। लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से पकाएंगे। इसमें जो हमने लाल मिर्च ली थी इनको भी हम डाल देंगे चारों को, ये भी पक जाएंगे साथ में। मिर्च दोस्तों कोशिश करिए कि बाद में डालिए तो थोड़ा सा वो उसकी जलते नहीं है, नहीं तो ये लाल मिर्च बहुत जल्दी जल जाते हैं। कभी तड़का वड़का मारना हो तो आप पहले डाल दीजिए, लेकिन इस तरीके से सोया मेथी की अगर सब्जी बना रहे हैं तो आप इसको बाद में डालिए तो ये ऐसे ही रहेगा और इसका फ्लेवर उसमें आ जाएगा सब्जी में। ये दोस्तों अच्छे से पकाएंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए प्याज, लहसुन, हरी मिर्च सब पक गया है बढ़िया सा। अब इसमें जो है दोस्तों सूखे मसाले डालेंगे हम,
धनिया नहीं डालो इसमें हम।
थोड़ा सा और पकने देंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको जो है आलू पहले इसमें अब डालेंगे हम। पहले आलू थोड़ा सा पकाएंगे, सोया मेथी उसके बाद में डालेंगे, क्योंकि सोया मेथी बहुत मुलायम होता है, ये फिर चिपकने लगेगा उसमें, जलने लगेगा। आलू थोड़ा सा पहले कलहार लेंगे इसमें। ये देखिए एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए इसको बंद कर देंगे। दो मिनट हो गए हैं दोस्तों, खोल के देखेंगे क्या पोजीशन है। ठीक है, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया प्रिपरेशन है ये।
अब इसमें हम सोया मेथी डाल देंगे। सोया भी दोस्तों बहुत गर्म होता है, मेथी भी बहुत गर्म होती है और हमारे गांव में मेथी कम रहती है, मेथी रहती है ट्वेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट सोया रहता है। तो इसकी सब्जी बहुत अच्छी बनती है, कड़वी नहीं बनती और फायदा उतना ही करती है। खाली अगर आप मेथी बनाएंगे तो उतनी स्वादिष्ट नहीं बनती है। सोए की अपने आप में बहुत अच्छी खुशबू होती है। अब इसको दोस्तों बंद करेंगे दो मिनट के लिए। ये देखिए, अब इसको खोल करके देख लेंगे, चलाएंगे थोड़ा सा सब्जी को। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है सोया मेथी की दोस्तों। लगभग पक गई है सब्जी, ये बहुत जल्दी पक जाती है। सोया मेथी तो बहुत जल्दी, आलू नया है ये फट से पक, पक, पक जाता है पाँच मिनट में। ये देखिए सब्जी दोस्तों बन करके तैयार हो गई है। अब इसको एक बाउल में सर्व कर लेंगे। प्लेट हमने ले ली है एक, उसमें सर्व करेंगे इसको। ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी सोया मेथी की सब्जी बन गई है। आप इसको पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, चपाती के साथ, चावल के साथ, मक्के की रोटी, बाजरे की रोटी के साथ खाएं। बहुत ही अच्छी लगेगी, बहुत स्वादिष्ट लगेगी और बहुत फायदेमंद ये होती है, बहुत ही पौष्टिक होती है। तो साथियों, मेरा बनाने का तरीका यदि आपको अच्छा लगा हो, आप चैनल पर नए हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद।